कबू कविता जरा नमस्ते कर दो सबको।
हाँ क्या? चबका ठीक
ठीक छो?
ठीक
अच्छा कविता कह रही है कविता कह रही है ठीक हो वाला आप लोग। कबू?
हाँ।
श्री राधे राधे, जय श्री कृष्ण। कैसे हो आप लोग? तो I hope कि अच्छे होंगे, बढ़िया होंगे। और मेरे पीछे जो ये सीनरी दिख रही है ना, वो बहुत खूबसूरत है। तो मैं ईश्वर से आशा करती हूँ कि आप लोग भी सब अच्छे होंगे।
अपनी पॉकेट में रख दे।
और अभी शाम का टाइम है, शाम के बजे हैं छः और अभी हम जा रहे हैं यहाँ पे ऊपर वाले घर में। और कितना अच्छा सीन आ रहा है ना यहाँ से। तो यहाँ पे ये बाबू भी खड़ी है और ये हमारे घर का आंगन है जो कि बहुत ही अच्छा लग रहा है।
हाँ।
तो चलिए ऊपर चलते हैं। चलो खाना खाना चलो। <laughs> चलो। तो अभी हम ऊपर की तरफ जा रहे हैं और मैं आम का पेड़ दिखाती हूँ आप लोगों को। यहाँ पे ना आम लगे हुए हैं और बचपन में हमने ना इस पेड़ से बहुत सारे आम खाए हैं। तो चलिए पास से दिखाते हैं जरा आम। ये लो, इधर से ही दिखा देती हूँ। और यहाँ पर एक ना अनार का पेड़ भी हुआ करता था और ये हमारे नरसिंह भगवान जी का घर है। घर यानी कि मतलब हमारे नरसिंह भगवान जी का ठा है। ठा बोलते हैं हमारे उत्तराखंड में देवता के स्थान को। यहाँ से हम आम तोड़ते थे तो इस पेड़ पे ना सबसे पहले पकते हैं आम, पूरे गांव से पहले इस पेड़ पे पकते हैं आम। और चलिए अभी मैं अपनी मम्मी के साथ और कबू के साथ जा रही हूँ। कबू इधर आ, कभी इधर आ, इधर आ। बड़े धुले मांडा। हाँ ठीक छो।
सदा साबन ठीक ठाक ओ बे है दगड़े खंडी का दिल फोन।
दगड़े खनकार छ।
है के वाल तुम्हें तो पता वो मज खोल जाए तुम्हें तो पता था कि
वह हाँ ना पता नहीं छ।
है
अब मंजकोट जाई शामिल वाल बिजी हुई छ।
है
तो बाग लग रहा है बोले। हाँ
अब तो सड़क में सारा कमरा लगे छी।
हाँ अरे तमान जंगला तोला पुलिस वाला कौन घूमना छी।
हाँ हाँ वो की भानु
अभी घिरारा बलता पकड़ना छी बोले।
हाँ वो अपनी सुनो तो ब्याह वो ढोटिया में दिया को अब जुट जुट पाछे रोज पोड़ा घोड़ पर हाँ अच्छा पुलिस तो घूमना चाह रहे थे बल।
हाँ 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 रोज पड़ा है। हाँ जंगला तोला भी तैयार छा या इनी ये छाल बैठा छा। अबे ठंड में बैठा छा सब चार पांच आदमी ना नहीं पकड़ सकना जी।
हाँ पन्ने पकड़ सकना जो ना।
मैं और कबू जा रहे हैं यहाँ पे सामने ही, ज्यादा दूर नहीं जा रहे हैं।
बस। खेदला था बस।
हाँ नमस्ते कदी जरा।
नमस्ते नमस्ते दोस्तों दोस्तों नमस्ते।
नमस्ते बोल दोस्तों, नमस्ते। ले ये पर बोल, बोल दोस्तों नमस्ते।
नमस्ते नमस्ते दोस्तों नमस्ते।
बोल बोल कैसे हो?
कहते न।
हाँ हाँ आजा।
अब बेबल चा।
मी एक है ना जिडवा एक लड़ी ब्याह भी चन चौबीस तक पच्चीस तारीख। पता नहीं। और ये है हमारे नरसिंह देवता का मंदिर, तो यहाँ पे प्रणाम करेंगे। जब भी आते हैं तो सबसे पहले यहाँ पे मत्था टेकते हैं। तो चलिए आइए मैं दिखाती हूँ आप लोगों को। और चप्पल हम यहीं पे उतारेंगे, चप्पल नहीं लेकर जाएंगे। फ़ोन भी मैं यहाँ पे रख देती हूँ। जय हो, जय हो। ये क्या होगा, शंख के आकार का कुछ रखा हुआ है यहाँ पे, क्या आजमाऊं? जय हो। और ये जो खेत है ना, तो इन खेतों में ना बहुत सारी सब्जियां होती थी पहले, लेकिन अब कोई नहीं करता है और बंदर भी ना इन खेतों को नहीं होने देते हैं। तो जो भी मतलब कुछ लगाते हैं यहाँ पे, पहले तो लगाने वाला कोई है नहीं, और अगर कोई लगाते भी है ना तो बंदर बिल्कुल रखते नहीं है। तो इसलिए किसी ने यहाँ पे ना तो हल लगाया है और ना ही यहाँ पे आ, कुछ किया है मतलब। और ऊपर भाभी जी घास काट रहे हैं। अभी हम जा रहे हैं तिमला काटने के लिए। और ये है सिंवली, सिंवली का पेड़ है ये। और इसको ना कभी हम ज़माने में ना झाड़ू बनाते थे। और जब गेहूं होता है ना तो गेहूं जब सुखाते हैं तो गेहूं को जब पैक करते हैं कनस्तर में, तो गेहूं के अंदर ना इसके पत्ते डालते हैं, तो गेहूं पे ना घुनने लगता है। ये सिंवली बहुत काम आती है। इस तरीके से ना इसका हम झाड़ू बनाते थे, इस तरीके से, ये देखिए इस तरीके से बहुत सारे टहनियाँ काटते थे और ऐसे करके झाड़ू बनाते थे। इसका इतना अच्छा झाड़ू होता है ना। ये है हमारे स्कूल का रास्ता और हमने ना नाइन्थ से लेके ट्वेल्थ तक की जहाँ पर पढ़ाई की है इसी रास्ते से जाते थे। यहाँ पर आम के पेड़ भी हैं जो कि बहुत अच्छे और मीठे होते हैं। और ये है बरगद का पेड़, वो पीपल का पेड़ है और वहाँ पर है बरगद का पेड़। बहुत विशाल हुआ करता था ये पेड़। इस पेड़ की ना पूजा भी की जाती है। और यहाँ जहाँ पर हम जा रहे हैं ना तो आम के पेड़ हैं बहुत सारे। और यहाँ पर ना पानी का स्रोत भी हुआ करता था। तो पानी का स्रोत हुआ करता था तो सारे गांव के ना गर्मियों में यहीं से पानी पीते थे। और जो ठंडा पानी लेते थे ना हम तो यहाँ से लेते थे। यहाँ पे था बहुत बड़ा धारा, और पूरे गांव के बच्चे कच्चे, मतलब गर्मियों के टाइम पे ना, शाम के टाइम पे चार बजे से लेके आठ नौ बजे तक या दस बजे तक भी जिनको खाना नहीं बनाना होता था, मतलब लड़के लोग इधर ही रहते थे इस पानी के स्रोत के सामने। ये पानी गर्मियों में ना फ्रिज से भी ठंडा है और इतना शुद्ध है कि बिसलेरी भी फेल है, बिसलेरी का पानी इसके सामने कुछ नहीं है। लेकिन अब गांव के पलायन होने के कारण गांव में कोई नहीं है तो ये स्रोत भी सूख चुका है। और जब हमारे यहाँ पर ना रोड आई ना, हमारे गांव में, गांव से होते है ऊपर गांव तक रोड गई ना, तो लैंडस्लाइड हुए बहुत सारे बरसात में। जब मिट्टी खोदी जाती है ना रोड के लिए तो वो मिट्टी बरसात में ना बह के आती है, तो सारे जो खेत हैं वो भी ख़त्म हो गए थे। और सारे जितने भी यहाँ मतलब अच्छा माहौल था, बढ़िया खेत थे और खेत खलियान थे, अच्छे रास्ते थे, वो सब बर्बाद हो चुके। तो बहुत ही ज़्यादा दुख होता है। और जब भी हमारी जैसे ना पहाड़ों में गाय भी आती है ना, तो ऐसे स्रोतों में सबसे पहले दूध चढ़ाया जाता है। और यहाँ पर एक पेड़ होता था तिमली का, अंजीर का, जिसको कि अंजीर बोलते हैं। उस पेड़ के सामने ना, उस पेड़ के पत्तों में पूजा होती है, दूध को, दही को, घी, मक्खन जो भी होता है गाय का। तो पहले पहले ना स्रोत को, जैसे हमारे यहाँ स्रोत को ना देवता मानते हैं, पानी को भगवान विष्णु का रूप माना जाता है, तो सबसे पहले नारायण भगवान को चढ़ाते थे। लेकिन अब सब लुप्त हो चुकी हैं वो चीज़ें। नहर है यहाँ पर, छोटी सी बारीक सी नहर जो कि खेतों की तरफ जाती है। तो ये देखिए यहाँ पे,
कंडाली।
और इस पानी को भी पी सकते। ये देखिए कितनी कलकल बह रही है ये नदी छोटी सी, और इसको ना, इस पानी को ना ऐसे ही पी सकते हैं। देखो
मम्मी यहाँ पे तो मकड़ी है।
कहाँ है मकड़ी, काना कह रहा है कि मम्मी यहाँ पे मकड़ी है।
अरे मम्मी सच में मक...
तो कबू देखो अंजीर के पेड़ में गई है और अंजीर के ना छोटे छोटे दाने भी हो रखे हैं। और गाइज ये देखिए, ये अंजीर पक के ना नीचे गिरी है, तो हम तो इसको तिमली बोलते हैं, लेकिन देसी भाषा में यानी कि मतलब जो बाहर के और राज्यों में बोलते हैं इसको अंजीर। तो इसको मैं दिखाऊंगी कैसे होता है अंजीर। ये पका हुआ है और ये वाला जो पेड़ है ना वो पकने वाला पेड़ है। दो प्रकार का होता है, एक तो पकता है और एक नहीं पकता है। तो ये देखिए इतना पका हुआ है अंजीर। और ये ना इतना रामबाण इलाज है ना, ये अंजीर का कुछ भी चीज़ ना बहुत महंगा मिलता है, बहुत ही ज़्यादा। हम ऐसी बहुत सारे अंजीर खाए हैं हमने तो अपने जीवन में। तो चलिए मैं अंजीर तोड़ के लाती हूँ। तो ऊपर कबू चढ़ी हुई है और अंजीर के जो कच्चे फल होते हैं वो ऐसे होते हैं, तो इनके ना पराठे बनते हैं बहुत अच्छे से,
अरे हाँ हमने उस दिन खाए थे।
और इसको बोलते हैं हमारी भाषा में तिमली।
नानी से पकड़ना।
तो चलिए
नानी पकड़ना।
अरे मम्मा
लकड़ा।
कहाँ है पका हुआ, कहाँ है?
नीचे नीचे नीचे।
बोरा वो बोरा।
लाल लाल बुन दे दे बुन।
हाँ।
अच्छा।
ये देखिएगा पक रखा है, लेकिन ना वो चिड़िया ने खाया हुआ है, तो इसको तो चिड़िया का खाया हुआ वैसे मीठा होता है, ऐसी बात नहीं है, लेकिन उसके अंदर से ना चिड़िया ने सारा कुछ खा दिया है, छोड़ा ही नहीं है। नहीं तो थोड़ा सा भी छोड़ा होता तो हम खा लेते उसको।
मीठा होता है अंदर का?
हाँ बहुत मीठा होता है, मैं खिलाऊंगी। रिधिमा कह रही है कि मीठा होता है बल। जो अंजीर का घास होता है ना वो गाय के लिए बहुत ही लाभदायक होता है और गाय बहुत सारा दूध देती है। और ये अंजीर के पत्ते हैं तो इनमें ना हम खाना भी खा सकते हैं। और छोटे-छोटे हिसोले होते हैं हमारे उत्तराखंड में, तो हम क्या करते थे कि इस तिमली के पत्ते ना ऐसे करके और पुड़ुकू बनाते थे, ऐसे करके पुड़ुक बनाते थे और फिर इनमें ना हिसोले टीपते थे, हिसोले चुनते थे और उनको खाते थे ऐसे ऐसे करके। अभी तो हिसोले ख़त्म हो चुके हैं, अप्रैल में होते हैं वो, लेकिन अभी तो मैं दिखा नहीं सकती, नहीं तो मैं दिखाती आप लोगों को।
हाँ जरा से भरे काट तब जरा ये कुछ
और बहुत टेस्टी होते हैं, खट्टे मीठे होते हैं।
नानी में घट जाओ।
और ये है अकोड़िया, इसको हम अकोड़िया बोलते हैं। ये वाला जो फूल है ना तो इसको अकोड़िया बोलते हैं और ये भी बहुत खूबसूरत होता है। तो हम ना इसके जो छोटे-छोटे फूल हैं इस तरीके से, इस तरीके से बनाते थे, उनका गुच्छा पूरा बड़ा गुच्छा बनाते थे और फिर ऐसे सजाते थे अपने उसमें, बहुत ही सुंदर लगता था। दूर बढ़े। और ये जो अंजीर के पत्ते हैं ना तो इनको गाय खाती है बड़े चाव से। और इसको कैसे करते हैं ये देखिए, दूध निकलता है इसके पत्तों से और इसके पत्ते ना ऐसे ऐसे करके, और रात को शाम को गाय के लिए सब्जी बनानी होती है। और फिर सुबह उसको जब हम, अ, उसका दूध निकालते हैं ना तो उस समय उसको खिलाना पड़ता है, तो गाय बहुत सारा दूध देती है। और ये पके हुए कुछ अंजीर मिले हैं जो कि चिड़िया रानी ने भी खाए हैं, तो हरे हो रखे हैं लेकिन पकने को हो गए थे। ये देखिए इस तरीके का होता है, इस तरीके का गोंद सा होता है। और ये इतना अमृत है ना, ये इतना अमृत है कि इससे ना कैंसर की दवाई भी बनती है कच्चों से। तो पक्के तो बहुत ही अच्छे होंगे। और मैं खा के दिखाती हूँ आप लोगों को, इस तरीके से खाएंगे, बिना धोए खा रही हूँ, कोई गंदा नहीं है, कुछ नहीं है। आहा,
मीठे हैं?
मीठा होता है बाबू।
कैसा हो रहा है?
हम्म, बहुत, हम्म, इसके अंदर का खाना खाओगे खाना?
मेरे को भी दो ना।
मैं जा रहा हूँ यार।
नहीं खाना।
बच्चे कह रहे नहीं खाना बल, इतना मीठा है। और मैं आप लोगों को ना हौज दिखाती हूँ। जब हमारे खेतों में धान की बुआई होती थी, गेहूं की बुआई होती थी, मक्के की बुआई होती थी, तो इस तरीके के हौज बनाए जाते हैं हमारे उत्तराखंड में। आइए मैं दिखाती हूँ। उसको भरा जाता है और फिर उसमें से ना पानी नहर के द्वारा खेतों में पहुँचाया जाता है। यहाँ पर ना हैंडपंप नहीं होते हैं, यहाँ पर हैंड पंप की सुविधा नहीं है क्योंकि हमारे पहाड़ों से नेचुरल पानी निकलता है। और ये है हौज जहाँ पर के हम कपड़े धोने आते थे। और हमारे जंगलों से ना इस तरीके के पाइप लगे होते हैं और इस तरीके से हम बंद करते थे। देखिए ये ये जो पानी आ रहा है ना वो ऊपर जंगलों से आ रहा है। इस तरीके से हम बंद करते थे, आम खाते थे साथ में। और ये देखिए पानी का फोर्स ना उधर को जाएगा अभी। ये देखिए कितनी दूर जा रहा है। और ये ना बिसलेरी के पानी से भी शुद्ध पानी है। न जाने कितने मिनरल्स होते हैं इस पानी में। जो इम्पोर्टेंट मिनरल पानी में होते हैं ना वो इस पानी में मिलते हैं, जो कि लाखों का पानी होता है, लाखों की हज़ारों की एक बोतल आती है, उसमें भी नहीं होंगे इतने मिनरल्स। कॉपर मिनरल्स होते हैं ना, साइंस में पढ़ा होगा। और जिस जगह पे हम आए हैं इसको कहते हैं पानी रोल। और इस रोल में ना बहुत सारे आम हुआ करते थे अलग-अलग प्रकार के, और हम इतने सारे आम खाते थे ना आम के टाइम पे, बहुत सारा, मतलब हमने इतनी मस्ती मारी है इन जगहों में। हमारा बचपन बीता है इन जगहों में। हम घास काटने आते थे, लकड़ी काटने आते थे और स्कूल भी जाया करते थे। स्कूल ना उस पहाड़ी पे चढ़ते थे हम, और उस तरफ ना उस पल्ली पार एक गांव है द्वारी गांव, वहाँ पे हमारा इंटर कॉलेज है जो कि बारहवीं तक स्कूल है। और उसके बाद कोटद्वार शहर जाना पड़ता था, मतलब जिसको पढ़ना होता था तो कोटद्वार शहर जाना पड़ता था उनको। तो हम भी कोटद्वार शहर गए ट्वेल्थ करने के बाद कॉलेज करने के लिए। और बाबू गई है ऊपर हौज में पानी पीने के लिए, तो कान्हा कह रहा है कि मैं भी जा रहा हूँ और आ जाओ। कबू ने डंडा पकड़ा है, कबू डंडा क्यों पकड़ा है? और ये मेरी मम्मी ने घास के गट्ठर अपने ऐसे, हाँ चल पर बा कटला था वो। और यहाँ पर ना हमारा बहुत बड़ा खेत था जो कि अब पूरी तरह से झाड़ियों से ढक गया है। और ये देखिए बड़ा, बहुत बड़ा पेड़ यहाँ पे गिरा हुआ है। तो अभी हम जा रहे हैं घर की तरफ, हम ले आए हैं उधर से तिमली काट काट के, और इधर गई है कबू छछरी काटने के लिए। तो उसी का मैं वेट कर रही हूँ क्योंकि उसको अकेला नहीं छोड़ना है यहाँ पे। कबू दांत लिए चल। तो कविता ना बहुत अच्छा घास काट लेती है और इस तरीके से और साफ करके लाती है, उसको चुन चुन के लाती है, मतलब छोड़ती नहीं है। क्या भाई?
यहाँ पे सबकी कचहरी लग रखी है। तो अभी हम सब मजे कर रहे हैं।
और अभी जा रहे हैं हम छन्नी में गाय माता को रोटी देने के लिए, घुंघरू को। अभी हम आपको अपने घुंघरू से भी मिलाते हैं।
और यहाँ पर मेरी मम्मी कर रही है दूध का दोहन। और ये घुंघरू सेठ माँ घुंघरू ही
ना।
और ये देखिए, ये है हमारी टिम्मी और ये है बिंदु।
जाली।
टिम्मी झाली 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 झाली। अभी डिस्टर्ब नहीं करते हैं, नहीं तो वो दूध गिरा देगी। रिदु मत जा अभी, अभी मत जा बेटा, रिदु अभी मत जा। और ये यहाँ पर इनकी, इनके लिए सब्जी बनाई हुई है गौ माता के लिए। अरे मत कर बेटा, अभी सब्जी बनाएंगे, इसको अच्छे से गर्म करेंगे।
ना बे अभी ना करो हाँ।
और ये है घुंघरू सेठ जो कि बहुत ही प्यारा है, सुंदर है। अभी इसको रोटी खिलाएंगे। और यह है बिंदु। बिंदु उसका नाम इसलिए रखा है कि उसके सिर पे ना बिंदु है वाइट कलर का। ये देखिए घुंघरू सेठ को क्या हो गया, है ना, है ना भोला। ये है भोला। और जब ना जैसे गाय के सामने ना छोटे बच्चे आते हैं तो वो दूध छुपा देती है। और ये छोटी छोटी गढ़कंबल वाली गाय है, देसी गाय।
छुपाया
और इनका दूध ना बहुत ही अमृत होता है, बहुत ही पौष्टिक और लाभदायक और ताकतवर होता है। तो ये देखिए, ये ज़्यादा दूध नहीं देती है, एक दो किलो दूध देती है। जैसे शहरों की गायें देती है ना बाल्टी भर भर के, तो ये ऐसी नहीं देती है, ये छोटी बाल्टी में देती है, जो दूध की बाल्टी होती है छोटी वाली, दो ढाई किलो तीन किलो वाली। तो ये शाम का टाइम है और यहाँ पर शाम के टाइम का दूध निकाला जा रहा है, जो कि मेरी माँ निकाल रही है। और घुंघरू उधर पीछे बांधा हुआ है।
ये तो अब बार
और घुंघरू को दूध निकालने से पहले भी पिलाया था और उसके बाद भी घुंघरू ही पिएगा। बस बीच के जो दूध होता है उसी को निकाला जाता है और बस इसको भर के दूध होता है। ये देखिए, और घुंघरू कह रहा है कि मेरे को फिर से खोलो और दूध पिलाओ।
ये वाले घुंघरू।
तो आ गया हमारा घुंघरू। घुंघरू
कैसे पी रहा है?
घुंघरू सेठ, घुंघरू, घुंघरू को अभी रोटी खिलाएंगे। और यहाँ पर ये छोटा सा प्यारा सा, क्या नाम, क्या नाम है ये को, ये रिधिमा खेल रही है उसके साथ।
वो घुंघरू की दीदी है वो।
ये घुंघरू की दीदी है।
घुंघरू की दीदी है?
<laughs> घुंघरू की दीदी है। और घुंघरू की प्यारी दीदी घुंघरू, क्या नाम जी? <laughs> ये देखिए, आ घुंघरू की मम्मी ना गुस्सा हो गई है। घुंघरू, आ घुंघरू चार महीने का है ना माँ?
गड़ का ये घुंघरू था।
<laughs> तो मेरी मम्मी ना गाय बच्चों को बहुत प्यार करती है और बहुत क्यूट सी गाय होती है मेरी मम्मी की, बहुत ही अच्छी और सुंदर गाय होती है। और उनके लिए खाने पीने की कोई कमी नहीं होती है। और गांव के बीचों बीच है हमारा छन्नी, यानी कि गाय का घर, गौशाला। और यहाँ पर वो बिल्कुल चिल मारते हैं। और यहाँ पर घुंघरू की मम्मी को पहले रिधिमा इतनी दूर से मत खिलाना, वो अपना रस्सी तोड़ देगी। जाओ टिम्मी को भी खिलाओ आप।
ये है टिम्मी।
हाँ नहीं, ये, ये झाली है, झाली है वो टिम्मी, वो रही वो वाली।
टिमी वो है। टिमी तो सीधी।
अभी टिम्मी को खिलाने के लिए जा रही है रिधिमा, डर रही है। इधर देखो तो, इधर को देख,
उतना डर नहीं लग रहा मुझे क्योंकि ये मेरी बचपन की दोस्त है।
हाँ। बचपन की दोस्त है रिधिमा कह रही है। ये होता है पिंडा जो कि मैंने अभी थोड़ी देर पहले वीडियो में बताया था आप लोगों को ये तिमली का पिंडा है और कबू का काम है पिंडा खुरसने का यानी कि गौ माता के लिए सब्ज़ी बनाने का। सब्ज़ी ही बोलेंगे हमारे यहाँ तो पिंडा बोलते हैं सब्ज़ी बोलते हैं। कबू अच्छा जय कर दो जरा।
हाँ। जे करे ना हाथ लगे यहाँ लगे।
ना इस पे मत हाथ लगा हाँ? आ, आ, ना लगा ना लगा ये पर हाथ हाँ सामने लाना। कबू कविता जरा नमस्ते कर दो सबको।
हाँ क्या? चबका टिकटा टिकटा
ठीक छो? अच्छा कविता कह रही है कविता कह रही है ठीक हो वाला आप लोग। कबू?
हाँ।
और कबू को ना बहुत सारे लोगों ने कहा कि कबू के पास आप काम करवाते हो उसको परेशान करते हो।
कबू हाँ।
अगर उसको काम नहीं करवाएँगे ना तो वो खुद ही बोर होने लगती है और उसकी ये दिनचर्या बन बन गई है। और नहीं तो परेशान हो जाती है वो जैसे हल्ला करने लगती है। और आप लोग ऐसी चिंता मत करना उसका ख्याल हमें भी है। तो अच्छे से रख दे उसको जैसे अब भगवान ने जैसी गति उसकी बनाई है वैसे तो उसने रहना ही है। लेकिन ऐसा नहीं है कि उस पर जुर्म करते हैं या ऐसा कुछ भी नहीं है। लेकिन हाँ दूर बैठे लोगों को जिनको पता नहीं है वो लोग तो सोचेंगे ही है ना। चलो कोई बात नहीं वो लोग भी अपनी जगह ठीक है। लेकिन कबू क्या करे कबू की ऐसी किस्मत है है ना कबू? हैं?
नो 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 बाबा मादे
ना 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 बल नहीं नहीं नहीं। किसने मारा? कैल मारे?
बाबा मादे बाबा मादे बाबा मादे बाबा मादे बाबा मादे बाबा मादे
हैं? बबुल मार बबुल मार दी? काक बाबू? और बब्बू मेरा नाम है घर का तो वो बोलते हैं कि बब्बू ने मार दिया पता नहीं दिमाग का बचपन में बैठा होगा कभी डांटा होगा मारा होगा। अपने आप कहती है नहीं मारा बब्बू ने नहीं मारा। मारा?
बाबा मादे बाबा मादे ने मैं ने मैं
नहीं मार नहीं मार नहीं मारा नहीं मारा। मतलब ये एक धुन हो गई वो धुन हो गई है। ऐसा नहीं है कि मतलब उसके दिल में गम है या कुछ है उसकी धुन हो, हो गई है उसको।
ना बाबा मादे।
ओ तो गाइज़ आज की वीडियो आप लोगों को कैसी लगी? अगर अच्छी लगी हो तो एक लाइक ज़रूर करना और अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। जितने दिन मैं यहाँ हूँ, यहाँ की वीडियो आप लोगों को मिलती रहेगी। तो चलिए आज की वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं और मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए श्री राधे राधे, जय श्री कृष्ण, जय श्री राम।